Hello friends, welcome back. I am Vivek Singhal from tradingwithvivek.com और ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है उन सभी लोगों के लिए जो swing trading में इंटरेस्टेड हैं और swing trade करते हुए अक्सर काफ़ी लोग स्टॉप लॉस का यूज़ करते हैं। तो मेरा कहना ये है कि स्टॉप लॉस प्राइस पर लगाने के बदले अगर हम कंपनी के सिलेक्शन पर लगा लें तो काम हमारा थोड़ा सा आसान हो जाता है। अब क्योंकि swingtrade कभी भी बहुत लंबे टाइम के लिए नहीं होता, जो उसका टाइम होराइजन होता है वो बेसिकली टू थ्री वीक से स्टार्ट करके टू थ्री मंथ्स के बीच में होता है, मैक्सिमम सिक्स मंथ्स तक हमारा swingtrade जाता है। तो ऐसे में आ, वो कौन से पैरामीटर्स हैं जिनको यूज करके हम यहाँ पर best stocks अपनी swing trading के लिए फाइंड आउट कर सकते हैं, जिससे हमें प्राइस पर swingtrade करते हुए स्टॉप लॉस ना लगाना पड़े, हमारे स्टॉप लॉसेस हिट ना हो और हमारे टेक्निकल चार्ट पैटर्न्स के swingtrade में सक्सेसफुल होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हद तक इंक्रीज हो जाएं। तो मैं इस वीडियो में आपको एक इतना आसान सा तरीका बताने वाला हूं जिससे आपके ये सारे पॉइंट्स ही क्लियर हो जाएंगे। लेकिन आ, किसी भी तरह की मेरी रिकमेंडेशन नहीं है बाय या सेल की, आ, क्योंकि मेरा पर्पस सिर्फ आपको इंडिपेंडेंट बनाना है, आपको वो सारा एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करना है आ, जिसको आ, यहाँ पर यूज करके मेरे खुद के पैसे बने हैं। तो आ, आगे बढ़ते हुए सबसे पहले हमें क्या करना चाहिए कि एक अपनी बड़ी सी लिस्ट को आ, हमेशा बनाकर रखना चाहिए जिसको हम वॉच लिस्ट कहते हैं। वॉच लिस्ट को आ, बनाने के लिए, एक अच्छी लिस्ट को फाइंड आउट करने के लिए मैंने आ, एक अलग से वीडियो बनाई थी V forty and V forty next companies. तो ये एटी कंपनीज हैं। आ, इन एटी कंपनीज के अंदर ही अगर हम काम करें तो भी हमारा काम चल सकता है। जैसा मैंने अपनी आ, जो पेड ऑनलाइन कोर्सेज थे, जो मैंने वीडियोस अपने चैनल पर फ्री में अपलोड की हैं हम सबके हित के लिए, आप सबके हित के लिए, आप उनको देख सकते हो। तो उसमें भी मैंने अलग अलग ग्रुप्स बनाए हुए हैं, V forty, V forty next and V two hundred. V two hundred के लिए अलग से मैं वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूं, how to find best stocks at screener dot in. मैं अलग से वी टू हंड्रेड कंपनीज को लेकर भी अलग से लिस्ट बना दूंगा, वीडियो बना दूंगा, उसकी कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन मेरा कहना यहाँ पर यह है कि सबसे पहले हमारे पास ग्रुप ऑफ कंपनीज होनी चाहिए कि इन ग्रुप ऑफ कंपनीज में हम काम करेंगे। इससे अलग हम तभी जाएंगे जब हमें कोई हाई कन्विक्शन वाला कोई ट्रेड नजर आएगा किसी सोचे समझे तरीके के बेस पर। सो, जैसे अब हम बात करते हैं यहाँ पर और एक बार यहाँ लिस्ट में जाते हैं, एक बार पहले चार्ट ओपन करते हैं, लिस्ट में तो बाद में जाएंगे, और ऊपर के सारे ये चीज़ें यहाँ से बंद कर देते हैं और चार्ट पैटर्न ओपन करते हैं ट्रेडिंग व्यू पर। और ट्रेडिंग व्यू पर जब हम चार्ट पैटर्न ओपन करते हैं तो यहाँ जैसे हमने ये एक लिस्ट बनाई हुई है वी फोर्टी कंपनीज की, उसके बाद में हमने एक लिस्ट बनाई हुई है वी फोर्टी नेक्स्ट कंपनीज की, ये अभी लोड नहीं हुई, बट यहाँ पर हम बहुत सारे लिस्ट बना सकते हैं। डिपेंड करता है कि हमारे पास पेड वर्जन है या नहीं है। लेकिन अगर हमारे पास पेड वर्जन नहीं भी है तब भी हम वी फोर्टी लिस्ट के नीचे ही राइट क्लिक करके यहाँ पर एड सेक्शन बनाकर एक नया सेक्शन बना सकते हैं और यहाँ पर वी फोर्टी नेक्स्ट लिख सकते हैं। तो ये फ्री वाले वर्जन में अवेलेबल है ये चीज, और इसके नीचे हम नेक्स्ट फोर्टी कंपनीज को ऐड कर सकते हैं। अब हमें क्या करना है, जैसे सपोज ये फोर्टी कंपनीज हैं, इन फोर्टी कंपनीज में हम एक एक कंपनीज के ऊपर जाते जाएंगे। जैसे एबट इंडिया है, एबट इंडिया में हम यहाँ पर जाकर सर्च करेंगे एबट इंडिया, क्वार्टरली रिजल्ट्स पर जाएंगे और क्वार्टरली रिजल्ट्स में जाकर चेक करेंगे कि क्या लेटेस्ट क्वार्टर का जो नेट प्रॉफिट है वो हाईएस्ट एवर है। अब यहाँ पर हाईएस्ट एवर प्रॉफिट दो तरीके से देखा जाता है, एक क्वार्टर ऑन क्वार्टर यानी कि पिछले क्वार्टर से कंपेयर करके, एक ईयर ऑन ईयर यानी कि इस क्वार्टर को लास्ट ईयर के सेम क्वार्टर से कंपेयर करके। तो मेरा कहना है जब हम swing trading के लिए बेस्ट कंपनीज फाइंड आउट करने की बात कर रहे हैं तो यहां पर लेटेस्ट क्वार्टर का नेट प्रॉफिट लास्ट क्वार्टर से भी ज्यादा होना चाहिए एंड लास्ट ईयर के सेम क्वार्टर से भी ज्यादा होना चाहिए, यानी कि ईयर ऑन ईयर भी हाईएस्ट एवर हो एंड क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी हाईएस्ट एवर हो। अब इसको आसान करने का क्या तरीका है, यहां पर हमेशा हमारे पास 12 क्वार्टर्स के रिजल्ट्स अपलोडेड रहते हैं हमारी आंखों के सामने। तो आपने सिंपली क्या करना है, क्या एबट इंडिया का जो नेट प्रॉफिट लेटेस्ट क्वार्टर का है वो पिछले सारे क्वार्टर से ज्यादा है? अब इस सिनेरियो में ये उससे सबसे ज्यादा नहीं है क्योंकि सबसे ज्यादा था 266। तो इस कंपनी को अपने swing trading के लिए यहां पर जब हम बेस्ट कंपनीज की बात कर रहे हैं, यहाँ पर एक तो नॉर्मल लिस्ट है हमारी, एक गुड कंपनीज है, ये गुड कंपनीज की सारी लिस्ट है, उसमें से बेस्ट के लिए बात कर रहे हैं swing trading के लिए छोटे टाइम फ्रेम पर, यानी कि टू थ्री वीक से लेकर टू थ्री मंथ्स के ट्रेडिंग के लिए। आ, तो जब तक हमारे नेक्स्ट क्वार्टर के रिजल्ट्स अपलोड होंगे और अपडेट होंगे तब तक हमारा ये काम चल जाना चाहिए थ्री मंथ्स के होराइजन के लिए। तो यहाँ सिंपल सा है कि चेक करो कि वापस से जाते हुए ये सारा हाईएस्ट एवर है या नहीं है। सो इस पर्टिकुलर केस में हाईएस्ट एवर नहीं है। अब नेक्स्ट कंपनी कौन सी आती है हमारी, एक्सो इंडिया। अब यहाँ पर सिंपली एक्सो इंडिया को यहाँ पर चेक कर सकते हैं और क्वार्टरली रिजल्ट्स पर जाएंगे। What is the net profit, 95। 95 क्या हाईएस्ट एवर है? नो, इससे पहले 97 था। उसके बाद नेक्स्ट कंपनीज पर जाएंगे, एशियन पेंट। अब एशियन पेंट में यहाँ जाकर चेक करेंगे कि एशियन पेंट का क्या हाईएस्ट एवर यहाँ पर नेट प्रॉफिट है। एक बार एशियन पेंट की मैंने स्पेलिंग गलत लिख दी, एशियन पेंट। और क्वार्टरली रिजल्ट्स पर जाएंगे, 1258 करोड़ रुपीस का नेट प्रॉफिट है। क्या ये हाईएस्ट एवर है? हाईएस्ट एवर से थोड़ा सा ही कम है और ये बहुत पहले यहां पर हाईएस्ट एवर से थोड़ा सा इंपैक्ट है। अब आप इसको इग्नोर भी कर सकते हो, इसको मान के भी चल सकते हो। मैं तो कहता हूं थंब रूल बनाकर चलो, इग्नोर कर सकते हो। उसके बाद में नेक्स्ट कंपनीज पर जाते हैं, हम एक्सिस बैंक पर जाते हैं। अब एक्सिस बैंक का हम यहाँ पर चेक करते हैं क्या ये हाईएस्ट एवर है। क्वार्टरली रिजल्ट्स पर जाओ, तो ये हाईएस्ट एवर नहीं है, लेकिन यहाँ पर ये हाईएस्ट एवर नहीं होने का जो रीजन है वो एक एक्सेप्शनल रीजन है। अदर इनकम जो इन्होंने सिटी बैंक की एसेट्स को परचेज किया उसके बेस पर है। अदरवाइज अगर हम फाइनेंसिंग प्रॉफिट की बात करें तो ये हाईएस्ट एवर है, इसको हम हाईएस्ट एवर लेकर चल सकते हैं, मान सकते हैं। उसके बाद में बजाज फिनसर्व की बात करते हैं। आप बजाज फिनसर्व में जब हम देखते हैं क्वार्टरली रिजल्ट्स पर जाते हैं 3335 करोड़, क्या ये हाईएस्ट एवर है? Yes, so this is the second company जो हाईएस्ट एवर की आई। उसके बाद में आप बजाज होल्डिंग पर जा सकते हो। आप बजाज होल्डिंग पर गए और यहां पर हम चेक करते हैं क्या क्वार्टरली रिजल्ट हाईएस्ट एवर है, 1353 crore, yes this is also highest ever. तो इस तरीके से आप अपनी पूरी लिस्ट यहां पर तैयार कर सकते हो कि आ, कौन से वो स्टॉक्स हैं जो यहां पर हाईएस्ट एवर प्रॉफिट पोस्ट कर रहे हैं लेटेस्ट क्वार्टर में, ईयर ऑन ईयर के बेस पर भी एंड क्वार्टर ऑन क्वार्टर के बेस पर भी, and not only year on year and quarter on quarter but in last 12 quarters. यहां पर हम किसी भी तरह का कोई कंफ्यूजन रखना ही नहीं चाहते, हम यहां पर कोई भी ऐसा रीजन क्रिएट ही नहीं करना चाहते कि हम किसी टेक्निकल पैरामीटर के बेस पर ट्रेड करें और यहां पर बिजनेस या फाइनेंशियल्स की वजह से वो टेक्निकल पैरामीटर सब अच्छे तरीके से परफॉर्म ना करे, यहां पर वर्क ना करे। तो वो सारे रीजंस ही यहां पर एलिमिनेट कर दो जिस रीजन की वजह से हमें स्टॉप लॉस लगाना पड़े। यहां पर ये बड़ा आसान सा तरीका है। अब ये हम वर्किंग किस तरीके से कर सकते हैं, हम वी फोर्टी कंपनीज में सेम लिस्ट बना सकते हैं, वी फोर्टी नेक्स्ट में सेम लिस्ट बना सकते हैं, वी टू हंड्रेड कंपनीज में सेम लिस्ट बना सकते हैं। और ये लिस्ट बनाने के बाद में जैसा मैंने अपनी ऑनलाइन क्लासेस में सिखाया है उसके बेस पर जो swing trading स्ट्रेटजी सिखाई हुई है इन कंपनीज के ऊपर अगर हम स्पेशली प्रेफरेंस दें और उनको अप्लाई करें तो हमारे रिजल्ट्स और ज्यादा अच्छे हो जाएंगे। ये एक अपने ट्रेडिंग करने के तरीके को, यहाँ पर ट्रेडिंग स्टाइल को रिफाइन करने का तरीका है। जितना ज्यादा रिफाइन करेंगे उतना अच्छा है। अब एक बड़ी छोटी सी बात है, जब हमारे पास ट्रेड करने के लिए फॉर एग्जांपल 10% पोर्टफोलियो का पैसा है, 90% ऑलरेडी लगा हुआ है and we are waiting for the profit booking in that 90%। अभी 10% लगाना है, 10% में सपोज हमें 3 ट्रेड्स लेने हैं, थ्री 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 परसेंट के, तो हमारे पास अपॉर्चुनिटी अगर 10 अवेलेबल हैं और हमें 3 ट्रेड्स लेने हैं तो इनमें से बेस्ट ट्रेड्स क्यों ना लिए जाएं। तो वो बेस्ट ट्रेड्स कौन से होंगे? बेस्ट ट्रेड्स के बहुत सारे तरीके हैं, या तो मैक्सिमम जो पोटेंशियल गेन है उसको लिया जाए, या फिर जो बेस्ट कंपनी है एट प्रेजेंट, बेस्ट तो अदरवाइज ये वी फोर्टी सारी ही कंपनीज हैं, वी फोर्टी नेक्स्ट भी सारी बेस्ट हैं, वी टू हंड्रेड भी बेस्ट हैं, लेकिन इनमें से एट प्रेजेंट कौन सी बेस्ट है जिन्होंने लास्ट 12 क्वार्टर्स में highest ever net profit post किया है। क्योंकि highest ever net profit last 12 quarters में क्या मीनिंग रखता है कि बिजनेस भी अच्छा कर रहा है, फाइनेंशियल्स भी अच्छे कर रहे हैं, सब कुछ बेहतरीन है। और ऐसे बेहतरीन टाइम पर अगर टेक्निकल का यूज किया जाए तो बेहतरीन रिजल्ट्स आते हैं। मैं आपको बेहतरीन तरीके से सिखाता रहूंगा, आपने बेहतरीन तरीके से सीखते रहना है और बेहतरीन तरीके से अपने दोस्तों के साथ शेयर करते रहना है। सब्सक्राइब करना है, सब्सक्राइब कराना है। कल फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद।